आप सभी लोग जानते होंगे चौधरी अजीत सिंह साहब के बारे में, और ये आप जानते हैं कि आरएलडी के मुखिया भी रहे हैं और ये आपके पूर्व केंद्रीय मंत्री भी रहे हैं। ठीक है, इनकी आज डेथ हो चुकी है कोरोना संक्रमण के कारण। तो भगवान से ऊपर वाले से दुआ करिए कि इनकी आत्मा को शांति मिले और इस दुख की घड़ी में इनके परिवार को एक तरह से सहन शक्ति भी दे। और आप लोगों को यहाँ से कुछ सीख लेना चाहिए कि आप समझिए कि ये कोरोना वायरस हमारे कई नेताओं को लेकर डूब चुका है, तो आप इससे समझ सकते हैं कि कितना खतरनाक बना हुआ है। और आप सोचिए कि इन लोगों के पास, नेताओं के पास तो काफ़ी संसाधन भी है और इनके पास स्वास्थ्य में भी व्यवस्थाएं अच्छी खासी हो जाती हैं, तब भी आप समझिए कि डेथ हो रही है, तो आप समझिए कि आम लोगों को क्या स्थिति बनी होगी। इसलिए अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा हुआ है, आप सुरक्षित रहिए, घर में रहिए, अपना और परि-, अपने परिवार का ख्याल रखिए। क्योंकि फिर से बोल रहा हूँ कि ज-, जिस परिवार से किसी मेंबर की डेथ होती है वही परिवार इस कोरोना के दुख को समझ सकता है। ठीक है, तो चौधरी चरण, चरण सिंह के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, पूर्व प्रधानमंत्री भी हमारे रहे हैं, उन्हीं के बेटे भी हैं। ठीक है, और इनका संबंध आप देखेंगे उत्तर प्रदेश से रहा है। यहाँ आप देखेंगे उत्तर प्रदेश आपका ये देखने को मिलेगा। इसकी राजधानी की बात करें तो आपको लखनऊ देखने को मिलेगी। और उत्तर प्रदेश काफ़ी अच्छा राजनीति में आप समझ सकते हैं कि स्थान रखता है। इसकी स्थापना की बात करें तो 24 जनवरी 1950 को हुई थी। और आप देखेंगे कि यहाँ आपकी विधानसभा सीटें 403 देखने को मिलेगी और विधान परिषद सीटें आपको 100 देखने को मिलेगी। और आप देखेंगे राज्यसभा सीटें 31 हैं, लोकसभा सीटें 80 हैं। इसीलिए आप जानते हैं कि राजनीति में काफ़ी एक तरह से मजबूत राज्य है। ठीक है, और यहाँ से अगर किसी को लोकसभा में सफलता मिल जाती है किसी पार्टी को, तो वो आप समझिए कि आधा चुनाव जीत चुका होता है। और इसी से अलग करके आप जानते हैं कि उत्तराखंड भी बनाया गया था। और आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि चौधरी अजीत सिंह का जन्म की अगर हम लोग बात करें तो इनका जन्म हुआ था 12 फरवरी उन्नीस सौ उनतालीस को, 12 फरवरी उन्नीस सौ उनतालीस को। और इनके जन्म स्थान की बात करें तो भदौला गांव, मेरठ, उत्तर प्रदेश से ये संबंध रखते थे। और इनके पिता की बात करें तो आप सभी को मालूम हो कि चरण सिंह जो पूर्व प्रधानमंत्री भी रहे हैं आपके, उन्नीस सौ उन्यासी से लेकर 1980 के बीच रहे थे। ठीक है, ये प्रधानमंत्री। और आप इनकी अगर शिक्षा की बात करें तो इन्होंने लखनऊ यूनिवर्सिटी से बीएससी और आईआईटी खड़गपुर से बीटेक की डिग्री हासिल की हुई थी। और इसके बाद आप देखेंगे स्नातकोत्तर की डिग्री अमेरिका के शिकागो से प्राप्त की। और अजीत सिंह ने लगभग आप देखेंगे 15 वर्ष अमेरिका की कंप्यूटर इंडस्ट्री में काम भी किया है, यानी कि इससे आप समझ सकते हैं कि काफ़ी पढ़े लिखे भी थे।
और आप समझिए कि अगर ऐसे किसानों के लिए काफ़ी लड़े हैं, चौधरी चरण सिंह की बात कर लीजिए या अजीत सिंह की बात कर लीजिए, किसानों के जो भी आंदोलन हुए हैं उनमें काफ़ी इन्होंने सहयोग भी दिया है। और अभी भी आप देख रहे हैं जो आंदोलन आपका चला है उसमें भी और चल रहा है, इसमें भी काफ़ी उनका योगदान देते रहते हैं, सहायता करते रहते हैं, ठीक है। और जब कोई पढ़ा लिखा नेता होता है तो वो समझता है हर परिस्थिति को। अब आप किसी छा झोला छाप को बनाओगे तो वो वैसे ही काम करेगा, ठीक है। उन्नीस सौ छियासी में अजीत अजीत सिंह पहली बार राज्यसभा चुनाव में निर्वाचित हुए। और आप जानते हैं कि राज्यसभा चुनाव आपकी विधानसभा सदस्यों के द्वारा चुना जाता है राज्यसभा के लिए, ठीक है। इसका डायरेक्ट जनता के द्वारा चुनाव नहीं होता है राज्यसभा में। और इसके बाद देखेंगे आप लोग उन्नीस सौ सत्तासी में उन्हें लोक दल का अध्यक्ष बनाया गया। और उन्नीस सौ अट्ठासी में आप देखेंगे अजीत अजीत सिंह जनता पार्टी के अध्यक्ष चुने गए, ठीक है। और उन्नीस सौ नवासी में उन्होंने लोकसभा चुनाव में जीत भी हासिल की थी। तो ये आप लोगों को मालूम होना चाहिए। उन्नीस सौ इक्यानवे में देखें, उन्नीस सौ छियानवे में, उन्नीस सौ निन्यानवे में, सन दो हज़ार चार में, दो हज़ार नौ के लोकसभा में भी इन्होंने चुनाव जीता था, ठीक है। काफ़ी एक तरह से आप कह सकते हैं कि मजबूत नेता थे। और इस दौरान उन्हें आप देखें कि केंद्रीय कृषि मंत्री भी बनाया गया, वित्तीय समिति के सदस्य के रूप में भी इन्होंने काम किया। अठारह दिसंबर दो हज़ार ग्यारह को वे केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री का पद भी इन्होंने संभाला था। और जो आप देखते हैं ना कि अजीत सिंह इन्हीं के पुत्र हैं, अजीत सिंह के पुत्र जयंत चौधरी का नाम सुनते हैं, ये भी इन्हीं के बेटे हैं। और आप लोगों को ये भी मालूम होना चाहिए कि दो हज़ार चौदह और दो हज़ार उन्नीस में जो लोकसभा चुनाव हुआ था उनमें इनकी हार हुई थी, ठीक है। उस समय आप जानते हैं कि बीजेपी की काफ़ी लहर चल रही थी और बीजी के बीजेपी के नाम पर कोई भी टिकट मिल गया किसी भी को, वो आराम से चुनाव जीत गया, चाहे उसका जनता में पकड़ हो या नहीं, क्योंकि मोदी के नाम पर एक तरह से पूरी लहर चल रही हुई थी। तो आप समझ सकते हैं कि इनका भी काफ़ी अच्छा राजनीतिक सफ़र रहा है, लोकसभा में अच्छी पकड़ रही है, देख भी सकते हैं। इनकी डेथ की बात करें तो छः मई यानी कि आज के दिन दो हज़ार इक्कीस गुरुग्राम में इनकी डेथ हो गई है। तो आपके नेता होंगे तो आप लोगों को मालूम भी होगा, और नहीं मालूम है तो वैसे भी हमारे नेता थे, अच्छे थे, तो हम लोगों को मालूम भी होना चाहिए। इनके बारे में यही पॉइंट आपको सामान्य जानकारी के लिए रखिए, ठीक है। और फिर से एक बार दुआ कर लीजिए कि अब चले गए तो भगवान उन्हें अपने चरणों में जगह भी दे, ठीक है।